आप कहीं और जगह पे जाओ ना जाओ यहां पे एक बार ज़रूर आना यह है प्रेसिरेंट का बैडरूम जहां जहां यूएस इन्वल होता है ना वहां वहां लफड़े होते हैं यह है छोटा सा मल्टिप्लेक्स यहां पे यह लोग कुछ प्रोग्राम करते होंगे आज होची मिन में हमारा दूसरा दिन है और हम जा रहा हैं कुछ खाना खाने कुछी सुबह ब्रेक्पास नहीं किया है कल रात को तीन बजे होटल पे आए और अभी हम लंच और ब्रेक्पास साथ में ही कर देंगे और उसके बाद हमको मनी भी चेंज करवाना है मनी चेंज करवाना कि हमको कल का एक तूर पेकेज हमको बुक करवाना है तो हम वहां जाएंगे और तूर बुक करवाएंगे अभी हम आये हैं यहाँ पर ठाना काने और हमने और किया है यह चिकन करी है और यह जिंजर चिकन है और उसके साथ सिफ नौल यहाँ पर यूमिडिटी बहुत ज्यादा है तो आप पानी की पॉर्टल या कोई ड्रिंक आप साथ में लेकर चलिएगा नहीं तो आपका डी हाइड्रेशन हो जाएगा यह जो मेरे पीछे आप देख रहो हो ना यह सेगवन सेंटरल पोस्ट ऑफिस है जो कि बना था नाइंटीन सेंचूरी में फ्रेंच गवर्मेंट ने बनाया था क्योंकि यह पहले फ्रेंच की कॉलोर्नी हुआ करती थी विएटनाश मीजडे बनाश च्यु Hearts होची मिंग सिती में अगर आपको होटल बुक करनी है ना तो डिस्ट्रिक वन एरिये में होटल बुक करना वहां से आपको 3-4 किलोमेटर के डायमेटर में आपको सब अट्रेक्शन्स प्लेसिस मिल जाएंगे जब आप उस होटल में बुक करा होगे ना उस एरिये में तो आपको ना तो बाइक रेन करने की ज़रूवत पड़ेगी ना ही टेक्सी तो यह सब आपका खर्चा बच जाएगा और बहुत सारे रेस्टोरंट्स आपको इसी तूरिस अट्रेक्शन्स प्लेस में मिल जाएंगे यह है मेरे सामने आप देख सकते हो इंडिपेंडन्स पैलेस यह है इंडिपेंडन्स पैलेस इसको री यूनिफिकेशन कन्वेंशन हॉल भी बोला जाता है 30 April 1975 को South Vietnam और North Vietnam को फिर से जोइन किया था अगर आपको हिस्त्री नहीं पता है तो बता दू के North Vietnam and South Vietnam के बीच में वार चल रही थी और North Vietnam को चाइना का सपोर्ट था और South Vietnam को यूएस का सपोर्ट था जब North Vietnam ने South Vietnam पर एटेक करके इसको वापस अपनी North Vietnam में मिला लिया था तब यहां पे ही उसकी यूनिफिकेशन हुई थी इसके लिए इसको Independence Palace भी कहा जाता है और यूनिफिकेशन Convention Hall भी बोला जाता है इसको इसकी टिकिट है 40,000 40,000 टिकिट है सिर्फ यहां की एंट्री की अगर आपको पैलेस में एंट्री लेनी है तो आपको 25,000 और देना पड़ेगा क्योंकि अंडर एक्जिबिशन भी होता है तो कुछ मैप्स और कुछ हिस्त्री होगी इसके रिलेत अगर आपको इंट्रेस्ट है तो आप 25,000 भी दे सकते है या तो फिर आपको अगर फोटो ही खिचवानी है तो ऐसे 40,000 लेकर भी आप यहां पे यह वही कन्वेंशन हॉल है जहां पे कॉन्फरेंस मिटिंग हुआ करती थी वो और के दौरान आई थिंग 1967 से लेकर 1975 तक यहां पे कॉन्फरेंस होती रहती है यह वही बैंक्वेट हॉल है जहां पे बड़े बड़े लोग आके मिनिस्टर और प्रेसिडन्ट और उनके जो गैस होते थे वी बी आई पी वो यहां पे बैठके डिनर और पार्टी किया करते थे यह है नैशनल सिक्यूरिटी काउंसिल की बैठक यहां पे होती है यह देखों नैइटी सेवन्टी के टेलिफोन और यह पूराने सब मैप्स है यहां पे यह है प्रेसिडन्ट का ओफिस प्रेसिडन्ट यहां पे बैठे है बैठे थे और उनका प्राइवेट फॉन यह है वाइस प्रेसिडन्ट का रिसेप्शन सलोन यह है यूएस के एक्स प्रेसिडन्ट जहां जहां यूएस इंवल्फ होता है ना वहां वहां लफड़े होते हैं यह है वाइस प्रेसिडन्ट ऑफिस और यह मेहमानों के बैठने की जगह यह प्रेसिडन्स और उन लोगों के जो कपड़े और यह जूटे चपल बहुत अंदेरा है हम यहां से अंदेर नहीं जा सकते हैं यह है प्रेसिडन्ट का बैडरूम यह है सोफा यह है पूराने जमाने का एर कंडिशन और यह नाइटिस के नाइटिस सेवन टीके सोफा एंड टीवी आहां नाइट लेम यह है उनका बैडरूम यह चोटा सा कबोड वो यह पीछे का नजारा और यह बैडरूम यह सोफा यह है नाइट लेम यह है प्रेसिडेंट की वाइफ को रेडी होने के लिए ड्रेसिंग टैबल एंड मीरर अंदर जाना अलाव नहीं है जितना दिखा सकता मैं दिखाता हूँ और यह है रूम के बहार का व्यूँ रे यार इन लोगों के मज़े थे इतना बड़ा पैलेस पूरे दो तीन लोगों के लिए गरवालों के लिए रहने के लिए यह है छोटा सा मल्टिप्लेक्स यहां पर यह लोग कुछ प्रोग्राम करते होंगे जो स्पेश्यल विवी आईपी गैस्त होंगे उसके लिए यह सिटिंग अरेंज्मेंट क्योंकि उस ताइम पर थीयतर था नहीं नहीं तो यहां पर थीयतर से यह लोग मूवी गूवी ड देखाते होंगे अरे यह प्रोजेक्टर रूम है वो जो नीचे हमने देखा ना वो मल्टिप्लेक्स थीयतर जैसा है यहां से वो मूवी गूवी डिखाते होंगे यह देखो जो अमने नीचे देखा ना वो मूवी थीयतर होगा और यहां से प्रोजेक्शन होता होगा अब यह और उपर भी है अरे बहुत बढ़ा है ही इधर भी प्यान हुआया यह प्रेसिडंट को यूज करने का हेलिकॉप्टर है यूज में प्रेसिडंट आते जाते थे यह है सेलन अफ ड़ फॉर कार्डिनल डिरेक्शन्स यह इसको मेडिके इचेशन रूम भी बोलते थे अरे एक चीज़ समझ में नहीं आती वार करते हैं उसके बाद जो भी पीस बोलते हैं उसको बोलते हैं पीस तो वार ही क्यों करते हैं अगर पीस ही करना है तो पहले से पीस क्यों नहीं रखते हैं यह होची मिन सिती का पूराना नाम और यह है पूराना मैप यह है कमान सेंटर यह है विएटनाम यह है लाओस यह है थाइलेंड और यह है खेंबोडिया यह पू सबसे पुराना मैप है 28 जैनुवारी 73 यहां सर पता नहीं क्या कंट्रोल होथा तो कुछ कंट्रोल करने को है यह बंकर यह बंकर है और हम बंकर की ओर जा रहे हैं यहां पर जो कमांडिंग ओफिसर्स होते हूंगे वो यहीं पर बैठते होंगे क्योंकि इनके लिए ही बहुत सारे फॉन रखे होंगे कमान लेने के लिए और कमान देने के लिए यहाँ पर एक्जिविशन है तो यहाँ पर आपको पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी 18th century से लेकर modern Vietnam की पूरी हिस्ट्री है तो अगर आपको war museum या उसमें interest है तो आप यहाँ पर आके यहाँ पर पूरा explore कर सकते हैं पूरा तो मैं वीडियो में नहीं दिखा सकता हूँ पर बहुत ही information यहाँ पर है और यहाँ की history फिर यह French colony कैसे बना फिर यहाँ के शासक ने क्या किया था यहाँ पर किन किन लोगों ने रूल किया है वो सब information आपको यहाँ पर मिल जाएगी अब अब आपने वीडियो में देखा होगा कि जो बंडा था वो कोकोनट बेच रहा था और मेरे डूसको वो दिखा दिया के भाई यह त्राइ करो देखो बात करने की फ्रेंडली होने की त्राइब कर रहा था फिर उसने क्या बोला कि मैं घर जा रहा हूं आपको कि में तो अगर आप तूरीस्त होंगे तो आप भी सूचा कि गर जा रहा है किया रहा है वहां पर चला और वहां पर जाकि उसने कि दूसरे तूरिस्ट को भी सेम सेम पट्टी पढ़ाई कि मैं गर जा रहा हूं कैसे हो कहां से आये हो फ्रेंडली होने की कोशिस कर रहा था तो अगर आप भी यहां पर आये होची मीन सिद्टी में और कोई भी कोकोनट वाला जो वेंडर है वो आप से ऐसा बात करें कि फ्रे कि यह सब रियल बॉंब्स है कि जो 9070 वार में यूज होए थे यूएस आर्मी की और विएटनम वार की विएटनम की गवर्मेंट के द्वारा यह है वार रेमनेंस म्यूजियम इसकी टिकेट है 40,000 विएटनमी डॉंग और यहां पर है अमेरिका के एरफोर्स के प्लेन जो यहां पर एटेक करने आए थे और गीर गए थे उसको यहां पर म्यूजियम के तौर पर रखा हुआ है यह टैंक्स है यह हेलिकॉप्टर है यह हेलिकॉप्टर चिनोग हेलिकॉप्टर है जो हमारे इंडियन आर्मी भी यूज़ करती है चिनोग हेलिकॉप्टर पहली बार इतने करीब से आर्मी हेलिकॉक्टर देख रहा हूँ अच्छा लग रहा है यह टैंक यह सब यूएस आर्मी के टैंक्स और वैपन्स थे यहाँ पर जो बुल्डोजर यह बुल्डोजर है यूएस आर्मी यूएस आर्मी यह बयुक्ष यूएसे इसानματα शना मोडिक के ससे हताय लग bowl यूएसें़ यूस आर्मी यूस आर्मी यूएस आर्मी कि य्यूँ अपका औियुट खिर थाद दिन व फ्सक्राद कर दो आ लुट बैंगे it I need to fight I know it's just so hard to let it go और मेंचे ब Republicans कंपिता कि अजिए वेक्ट कि सम्सक्नी कि आ लिए मेंचे ओिए भुब लेगा एिए उड़ कि एक लड़ा जड़ कि आ लेख जो एक्ष्य और ऑ्र। Two if I let go of this rage am I complicitly betraying something I can't forget my heart won't let it rest but you keep on forgiving आप कहीं और जगा पर जाओ ना जाओ यहाँ पर ज़रूर आना क्योंकि इसमें यहां पर आपको इतनी सारी जानकरिया मिलेगी जो U.S. आर्मी ने यहाँ पर विएतनामिस लोगों के साथ इनोशन लोगों के साथ कैसा अत्याचार किया वो सब आपको यहाँ पर जानने को मिलेगा